नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। हरियाणा पंचायत चुनाव की बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। जी हाँ, ये जो भी याचिकाएं लगी थी उनके ऊपर फैसला आ गया है और कुछ याचिकाओं के ऊपर आ गया है और कुछ के ऊपर अभी बाकी है। और सरकार ने जिला परिषद और पंचायत समितियों के लिए वार्ड आरक्षित कर दिए हैं। ये है नई खबर। ऐसी ही नई खबर के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और हमारे चैनल को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिए ताकि हर किसी को ये नई खबर पता चल सके। जो भी पंचायत के इलेक्शन लड़ना चाह रहे हैं और उनको ये नई खबर पता चल सके कि आरक्षण के ऊपर जो भी फैसला आया है उस बारे में। ये देखिए कि सरकार ने जिला परिषद और पंचायत समितियों के वार्ड आरक्षित कर दिए हैं। सरकार ने पंचायती राज चुनाव की तैयारियां शुरू कर दी हैं। अब कुछ ही समय में इलेक्शन हो सकते हैं। पहले लग रहा था कि Kisan Aandolan और कोरोना के चलते सरकार अभी चुनाव को टाल देगी, अभी थोड़ा और समय लगेगा, पर यह सूचना देखकर लग रहा है कि इलेक्शन अभी हो सकते हैं कुछ समय में। सरकार ने पंचायती राज चुनाव की तैयारियां शुरू कर दी हैं। हालांकि चुनाव को लेकर अभी राज्य चुनाव आयोग को कोई पत्र नहीं लिखा गया है, लेकिन वार्डबंदी 20 मई तक पूरी कर ली जाएगी। पंचायती राज विभाग की ओर से जिला परिषदों व पंचायत के पंचायतों में एस सी बी सी सीटों के आरक्षण को लेकर अधिसूचना जारी कर दी है, यानी वार्ड आदि तय कर दिए गए हैं। विभाग की ओर से सभी डीसी, एडीसी, जिला परिषद सीईओ, एसडीएम आदि को पत्र लिखा गया है और इसके बारे में जो भी सूची आई है वो भी मैं आपको डिटेल में बताऊंगी, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वार्डबंदी को लेकर 26 अप्रैल तक आपत्तियां लेकर 20 मई को फाइनल सूची जारी करने को कहा गया है। अब हम सूची देख लेते हैं, क्या सूची आई है, कहाँ आरक्षण रहेगा कहाँ नहीं। हरियाणा पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई बड़ी खबर है ये। पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी, पंचायत समितियों की अधिसूचना जारी और वार्डों के सदस्यों को की संख्या को लेकर सूची जारी कर दी गई है। ये कंप्लीट सूची है और इसको मैं आपको डिटेल में अब बताऊंगी कि कहाँ कहाँ आरक्षण रहेगा। ये देखिए, पंचायत समिति with reservation of seats, Haryana government ने ये 15 अप्रैल का है पर ये अभी जारी हुआ है। हरियाणा सरकार विकास एवं पंचायत विभाग अधिसूचना दिनांक 15 अप्रैल 2021 की ये, ये सूची है, पर इसको जारी अभी किया गया है। इसमें देखिए, हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस की धारा 59 पाँच नौ के साथ पठित धारा, ये मतलब इसके हिसाब से देखिए कि आपकी जो सूची है इसमें 12 फरवरी 2015 और इस संबंध में पूर्व में जारी किए गए किन्हीं आदेशों, अधिसूचनाओं के अधिक्रमण में हरियाणा के राज्यपाल इनके द्वारा नीचे दी गई अनुसूची में खाना छः चार और छः में जैसे ही हरियाणा के स्थानों में आरक्षण स्थित पंचायत समितियों के वार्डों के प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदस्यों की संख्या इसमें दी गई है। जी हाँ, इसमें क्या क्या दिया गया है? पंचायत समितियों के वार्डों के प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदस्यों की संख्या आगामी चुनाव में प्रयोजन के लिए निर्धारित करते हुए। अब ये देखिए पूरी डिटेल सूची है, ये कल जो हमने वीडियो बनाई थी उसमें वो बिल्कुल साफ नहीं दिख रही थी, अब ये पूरी डिटेल में और बिल्कुल क्लियर है ये सूची। इसमें देखिए चार और छः इसमें मेन है। इसमें पहले है जिले का नाम, जिले है अम्बाला है, ये अल्फ़ाबेटिकली है, ए बी सी डी के हिसाब से हैं जिले दिखाए गए हैं। और इसकी जो पूरी की पूरी सूची है वो दस पेज की है। जिला का नाम है पहले, फिर पंचायत समिति का नाम है, जिला के अंदर जो पंचायत समितियां हैं उनका। चार पे कुल स्थान है महिलाओं के स्थानों सहित, महिलाएं भी इसके अंदर ही शामिल हैं। और इसके बाद है अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित पद, आरक्षित स्थान, महिलाओं, अनुसूचित जाति की महिलाओं के लिए स्थानों सहित। और ये जो पाँच नंबर है इसमें इसमें एस सी के साथ साथ जो महिलाएं हैं अनुसूचित जाति की, वो सूची भी इसके अंदर ही शामिल है। और इसके बाद नंबर छः पे है पिछड़े वर्ग का, मतलब ए बी सी ए आरक्षण स्थान, बी सी ए के लिए जो आरक्षित स्थान है वो है, और बी सी ए के लिए आठ परसेंट जो आरक्षण दिया गया है वो इसमें दिखाया गया है। अब ये देखिए पूरी डिटेल है, ये मैं आपको कंप्लीट तो नहीं बता पाऊंगी पर फिर मोटा मोटा बता देती हूँ। इसमें नंबर एक पे जैसे अम्बाला है, इसमें अम्बाला वन और छब्बीस इसके अंदर जो है कुल छब्बीस पद हैं और इन पदों के अंदर महिलाएं भी शामिल हैं। छब्बीस पद में एससी के आठ पद हैं और बीसीए के लिए दो पद आरक्षित किए गए हैं। इसके बाद जैसे इसी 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 डिटेल में आगे देखिए पूरा है, अम्बाला टू में दस स्थान हैं और इन दस पदों के अंदर महिलाएं भी शामिल हैं, दस पद टोटल। और इसमें अनुसूचित जाति जिसके अंदर महिलाएं भी शामिल हैं और पुरुष भी शामिल हैं वो हैं चार, और इसके बाद पिछड़े वर्ग के लिए हैं दो पद आरक्षित किए गए हैं। इसी प्रकार ये पूरी डिटेल है, देख लीजिए। जैसे भिवानी में भवानी खेड़ा में है तेईस पद, इसमें कुल तेईस पद हैं, इसमें से सात एससी के लिए और दो बीसी के लिए। बीसी के लिए लगभग हर जगह दो दो ही सीटें हैं और एससी की कम ज़्यादा है, कहीं तीन कहीं सात, चार तीन पाँच चार इस हिसाब से है। इसी तरीके से जैसे चरखी दादरी है, बाढड़ा में महिलाओं सहित इक्कीस पद हैं, चार एससी के लिए और दो बीसीए के लिए। और जैसे चरखी दादरी का बौंद है, इसमें अठारह कुल पद हैं।
तीन एससी के लिए और दो बीसी के लिए। और चरखी दादरी में जैसे झोझू है, तेईस कुल पद हैं, ये चार एससी के लिए और दो बीसी के लिए हैं। इसी प्रकार से पूरी सूची है, ये दस पेज की सूची है और इसमें सारे के सारे जिले दिखाए गए हैं और पंचायत समितियां दिखाई गई हैं। पंचायत समितियों का नाम है, जिलों का नाम है, महिलाओं के लिए आरक्षित पद हैं और इसके बाद अनुसूचित जाति हेतु है, पिछड़े वर्ग हैं। मैं इसको आपको धीरे धीरे दिखा देती हूँ और आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये देखिए, यहाँ से आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं पंद्रह पेज तक, और इसके बाद यहाँ से भी ले सकते हैं और अपने अपने ज़िलों की सूचियाँ आप देख सकते हैं। पूरे के पूरे अपने जो हलका है आपका और पंचायत समितियां हैं उनकी आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जैसे हिसार है, हिसार में उकलाना में पद अठारह हैं, पाँच एससी और दो बीसी के लिए। आप हर किसी का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं एक एक करके। ये देखिए, इसके बाद कैथल जिला की है, करनाल की है और कुरुक्षेत्र की है, महेंद्रगढ़, नूह, पलवल, यहाँ से भी आप स्क्रीनशॉट लेकर अपने अपने ज़िले का देख सकते हैं। इसके बाद पलवल है, ये आपका चार नंबर पेज है, इसमें पलवल है, पंचकुला, रेवाड़ी, रोहतक, सिरसा, सोनीपत, इन जिलों की सूचियां हैं ये। और इसके बाद आगे हैं सोनीपत की, यमुनानगर, ये सभी सूचियां, ये सूची यहाँ ख़त्म हो जाती है और इसके बाद नई सूची है, ये अलग है नोटिफिकेशन। देखिए ये है हरियाणा गवर्नमेंट का development and, and panchayat department, ये नोटिफिकेशन है। और इसमें ये देखिए name of district, name of panchayat samiti, ये पंचायत समितियां हैं। Total seats including seats for women, अभी एक टोटल सीटें दिखाई गई हैं जिसमें कि औरत भी इसके अंदर इंक्लूड है। Seats reserve for schedule caste including seats for schedule caste women, ये एससी की महिलाओं के लिए हैं और ये BCA के लिए हैं। ये इसी प्रकार की ये सूची है, ये इंग्लिश में है, वो ऊपर हिंदी में थी, वही सूची है ये भी। तो डिस्ट्रिक्ट्स की जो सीटें हैं, स्थान है, टोटल जितनी सीटें हैं वो हैं, और इसके अंदर जो आरक्षित सीटें हैं महिलाओं के लिए वो थी नंबर पाँच पे और अनुसूचित जाति के लिए महिलाओं समेत, और इसके बाद BCA के लिए नंबर छः पे है। तो ये थी पूरी डिटेल्ड सूची और इसके आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को सभी के साथ शेयर कीजिए ताकि ये नई खबर सबको पता चल सके। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और एक लाइक भी दीजिएगा। Thank you very much.